दोस्तों, यूरिक एसिड का लेवल जब किसी व्यक्ति की बॉडी में बढ़ जाता है तो इसकी वजह से क्या होता है कि यूरिक एसिड के क्रिस्टल्स जमने लगते हैं हमारे डिफरेंट जॉइंट्स में, जैसे पैर के अंगूठे में, हाथ की उंगलियों में और बॉडी के डिफरेंट जॉइंट्स में यूरिक एसिड के क्रिस्टल्स जमने लगते हैं, जो सिचुएशन बहुत ज़्यादा पेनफुल होती है, बहुत ज़्यादा दर्दनाक होती है। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि यूरिक एसिड क्या होता है। दोस्तों, यूरिक एसिड एक एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट होता है, यानी कि एक वेस्ट मटेरियल होता है जिसको हमारी बॉडी से बाहर निकाल दिया जाता है किडनी के द्वारा। यानी ये हमारी बॉडी का एक वेस्ट मटेरियल है जिसको बाहर निकालना बहुत ज़रूरी है। और अगर ये बाहर नहीं निकला तो ये ना सिर्फ आपकी बॉडी में गाउट पैदा करेगा, यूरिक एसिड के क्रिस्टल्स बनाएगा, या बहुत सारी सिचुएशन, डिफरेंट टाइप की सिचुएशन आपकी बॉडी में पैदा करेगा। तो दोस्तों, इस एक्सक्रीटरी मटेरियल को बॉडी से बाहर निकालने का काम करती है हमारी किडनी, और जब हमारी किडनी इसको ठीक से बाहर नहीं निकाल पाती है तब एक सिचुएशन होती है जब आपकी बॉडी में यूरिक एसिड का लेवल बढ़ता है। ये एक सिचुएशन हो गई फर्स्ट। इसके अलावा हम कुछ ऐसे प्रोडक्ट या फिर ऐसे फूड का इस्तेमाल करते हैं जिसमें प्यूरिन होता है और जिसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में शुगर होती है। तो शुगर बहुत ज़्यादा कंज्यूम करने से भी यूरिक एसिड बढ़ता है। इसके अलावा meat, fish, sea food, mushroom, इसमें प्यूरिन नाम का एलिमेंट होता है जो यूरिक एसिड को बढ़ाता है। इसके अलावा cold drinks, cold drinks, soft drinks, Coca Cola, Sprite, आप जो कुछ भी पीते हो, इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में फ्रक्टोज नाम की शर्करा होती है। हाई फ्रक्टोज कॉर्न सिरप से मिलकर ये बने होते हैं जो यूरिक एसिड को बढ़ाते हैं, जिससे गाउट की सिचुएशन पैदा होती है। इसके अलावा प्रोसेस फूड को भी आप खाना बंद कर दें, क्योंकि इनके मेटाबॉलिज्म के बाद में भी यूरिक एसिड का लेवल बढ़ता है। आप ब्रोकली को भी खाना बंद कर सकते हैं क्योंकि इसमें भी प्यूरिन होता है। तो दोस्तों, इन चीज़ों को आप खाना बंद कर दें अगर आपको यूरिक एसिड को ठीक करना है, क्योंकि इन्हीं की वजह से यूरिक एसिड आपकी बॉडी में बढ़ा है। तो पहली चीज़ तो आपको इन चीज़ों को खाना बंद कर देना है। अब मैं आपको शुगर क्यों बोल रहा हूँ कि आपको बंद करना चाहिए, because आप जितनी बार शुगर खाओगे आपका ब्लड शुगर लेवल बढ़ेगा, और ब्लड शुगर लेवल बढ़ने के लिए आ, बढ़ने के बाद में आपकी बॉडी में क्या होगा, इंसुलिन भी स्पाइक करेगा। इंसुलिन क्या करता है, आपकी किडनी को किसी न किसी तरह से नुकसान पहुंचाता है, जिस वजह से यूरिक एसिड क्या होता है, बाहर नहीं हो पाता है, एक्सक्रीट नहीं हो पाता है, यानी किडनी में प्रॉब्लम हो रही है बहुत ज़्यादा शुगर खाने से। इसके अलावा आप सॉफ्ट ड्रिंक, कोल्ड ड्रिंक्स पीते हैं, इसमें भी बहुत ज़्यादा मात्रा में क्या होता है, शुगर होती है, जो अगेन यूरिक एसिड के लेवल को बढ़ा सकती है, because वो किडनी को प्रॉब्लम पहुँचा रही है। तो इन चीज़ों को आप सबसे पहले खाना बंद कर दें। इसके अलावा यूरिक एसिड के आप नाम से ही समझ रहे होंगे, यूरिक एसिड यानी ये आपकी बॉडी में एसिड बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। तो आपको क्या करना है कि इसको डाइल्यूट करने के लिए अल्कलाइन प्रोडक्ट का बहुत ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल करना है, यानी ऐसी चीज़ों को ज़्यादा खाना है जिनकी प्रॉपर्टी अल्कलाइन हो। तो वो क्या है, वो एक हो गया कुकुम्बर यानी ककड़ी। इसके अलावा आप बनाना खा सकते हैं जो पोटेशियम होता है जिसमें। इसके अलावा बेकिंग सोडा का आप इस्तेमाल कर सकते हैं एक दो दिन के अंतराल में, ये भी आपको इंस्टेंट फ़ायदा देगा ये गाउट की सिचुएशन को ठीक करने में, उसके दर्द को कम करने में। इसके अलावा ऐसे मिनरल्स जो अल्कलाइन प्रॉपर्टी के होते हैं जैसे मैग्नीशियम, कैल्शियम, इनको आप ज़्यादा मात्रा में कंज्यूम करें। इस वजह इससे आपका यूरिक एसिड बहुत हद तक सेवेंटी परसेंट तक आपको इससे फ़ायदा देखने को मिलेगा। अब दोस्तों आप ये नोटिस करना, जो डायबिटीज़ के पेशेंट होते हैं, जिन लोगों को शुगर की बीमारी हो चुकी होती है, उनमें यूरिक एसिड की समस्या बहुत ज़्यादा कॉमन होती है as compare to the other person जिनको डायबिटीज़ नहीं है। तो डायबिटीज़ में क्या होता है, डायबिटीज़ में आपका ब्लड ग्लूकोज लेवल हमेशा हाई रहता है, इसके अलावा इंसुलिन हाई रहता है जो आपके किडनी को नुकसान पहुंचाता है, और किडनी जब आपकी ख़राब रहेगी तो वो एक्सक्रीट नहीं कर पाएगी यूरिक एसिड को। तो ये एक सिचुएशन हो गई, पैथोलॉजिकल कंडीशन ही है। तो आपको इसको भी समझना है कि शुगर का खाना आपके बॉडी में इंसुलिन को बढ़ाता है और इंसुलिन इवेंचुअली आपकी किडनी के लिए नुकसानदायक होता है। इवन हाई ब्लड शुगर भी आपकी बॉडी के लिए, आपकी किडनी के लिए नुकसानदायक होता है। इसके अलावा आपके जो भी क्वेश्चन है वो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और मुझे सजेस्ट भी आप कर सकते हैं कि मुझे अगला वीडियो किस टॉपिक पर बनाना है। आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।